कि democracy क्या है? अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, एक सरकार चलाने का तरीका है जहां पर जो रूलर्स होते हैं उन्हें लोग चुनते हैं। 1999 में परवेज मुशर्रफ democracy पर हमला बोलते हैं और अपने आप को चीफ एग्जीक्यूटिव घोषित कर लेते हैं। अब चीफ एग्जीक्यूटिव थोड़ा अच्छा सा नहीं लग रहा, चीफ एग्जीक्यूटिव क्या लग रहा है? एक पोस्ट, सरकारी ऑफिसर जैसी पोस्ट। तो इन्होंने क्या किया, अपनी पोस्ट का नाम बाद में बदलकर प्रेसिडेंट रख दिया। वो बोला डिले इन डिसीजन होता है, होता है तो ये कमी तो है। अगर आपको कल कोई लॉ फैसला बनाना हो, कोई लॉ बनाना हो, कल कोई फैसला लेना हो, आप एकदम से नहीं ले सकते, इमरजेंसी में नहीं ले सकते। अब majority is allowed to take decision on behalf of all the people, और वो चुने हुए लोग ही फैसला लेते हैं। तो यहां पर आप मीनिंग समझिएगा, rule of people by the people का मतलब क्या है, यहां पर लोग अपने जो लोगों को चुनकर भेज रहे हैं वो लोग अब फैसला लेंगे। हाय एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सभी के? सो कैसे हैं आप लोग, कैसी चल रही है बच्चों आप लोगों की तैयारी? उम्मीद कर रहा हूं कि सब कुछ अच्छा जा रहा होगा। जितने चैप्टर्स आपको कराए गए हैं उनकी तैयारी आपकी लगभग खत्म हो चुकी होगी। कोई डाउट रह गया हो तो प्लीज मैं यही कहूंगा कि एक बार बहुत पेशेंस के साथ लेक्चर को दोबारा देख लीजिए, क्योंकि अगर कोई बेसिक टर्म मिसिंग है तो उसका तो गूगल सेंस करके या फिर पूरे लेक्चर के साथ समझ के उसको वहां पे आप सॉल्व कर सकते हैं, दोनों ही तरीके से, with the help of Google या फिर लेक्चर में देखकर आप उसका मीनिंग समझ पाएंगे, क्योंकि बहुत बारी बहुत सारी चीजों का मीनिंग उसमें बता दिया जाता है। बट आप, आप लोग क्या है ना कि रिपीटेडली बोलते हैं कि सर वो वाले इंडिपेंडेंट एक वो वर्ड का मीनिंग बता दीजिए। बच्चे जब लाइन होती है ना तो वो इंडिपेंडेंट वर्ड कोई अलग से मीनिंग लेके नहीं आता, वो उसके साथ फ्लो में होता है। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, जो आपके फीडबैक्स हैं कुछ अगर मिसिंग रह जाता है तो प्लीज एक बार लेक्चर देख लीजिएगा। सेकंड बात, आज का एक लेक्चर फिर से अगेन छोटा सा है, काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर है, नेतागिरी के बारे में है, democracy के बारे में है। इसे समझना बहुत आसान रहेगा क्योंकि हम सब भारतीय एक वर्ल्ड की लार्जेस्ट democracy में रहते हैं, तो हमारे लिए तो बहुत आसान है इस चैप्टर को समझना और इस चैप्टर के ऊपर बहुत सारी बातें बनाना। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। आप सभी का स्वागत है स्प्रिंग सीजन में, जहां पर आप लेक्चर नंबर तीन कर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस का, और लेक्चर का नाम है बच्चों क्या, क्या नाम है बच्चों लेक्चर का, कोई कमेंट में बता सकता है? What is democracy and why democracy? Democracy होती क्या है और democracy ही क्यों जरूरी है? चैप्टर की कहानी यहीं से खत्म हो जाती है, मैं आपको बताऊं तो। अगर आपको democracy का मतलब पता चल गया, अगर आपको यह समझ में आ गया कि what is democracy, why democracy क्या चीज है, democracy क्या है और democracy ही क्यों, क्यों हम अदर फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट को प्रेफर नहीं करते जब हम democracy को बहुत प्यार करते हैं, हमें क्यों कोई और अच्छा नहीं लगता जब हमारी पहली मोहब्बत, पहली हमारी दोस्ती democracy से हो जाती है। क्योंकि जब आपको बोलने की आजादी, आपको बातचीत करने की आजादी, आपको घूमने की, सोचने की, अपने मनपसंद के कैंडिडेट को चुनने की, खुद इवन कैंडिडेट बनकर जाकर रूलर बनने की, तो फिर ये बाकी जगहों में कहां मिलेगा? ये तो अदर फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट में पॉसिबल है नहीं। दैट इज वाई हमेशा लोग democracy को प्रेफर करते हैं, और कई देश जो डेमोक्रेटिक नहीं है डेमोक्रेटिक बनने का ढोंग कर रहे हैं, ड्रामा कर रहे हैं, जबकि वास्तव में वो डेमोक्रेटिक नहीं है। सर ये कैसे पता चलेगा कि वो डेमोक्रेटिक नहीं है? तो उसके लिए आपको democracy के एक एक टर्म को अच्छे से समझना होगा। अगर उसे वो प्रूव करते हैं तो दे आर डेमोक्रेटिक, नहीं करते तो दे आर नॉट डेमोक्रेटिक। बोलने से हर कोई डेमोक्रेटिक नहीं होता। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने इस लेक्चर की। अपने इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। पूरा लेक्चर वन शॉट होने वाला है, कंप्लीट चैप्टर आप करने वाले हैं। देखिए what is democracy, democracy है क्या? मैं तो एक सिंपल सी बात बोलूंगा, democracy हो गया, ऑटोक्रेसी हो गया, ब्यूरोक्रेसी हो गया, कोई भी क्रेसी है, is a form of government. सरकार चलाने का एक तरीका है। डेमो मींस पीपल। जब लोगों के थ्रू या लोग जहां जिस गवर्नमेंट में इन्वॉल्व हो जाए वो democracy बन जाती है। बाकी जगह जो है आप अदर चीजें पाएंगे। सो democracy क्या है? एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, एक सरकार चलाने का तरीका है जहां पर रूलर्स, आज मोदी जी हैं, इनसे पहले मनमोहन सिंह थे, तो रूलर हमेशा चेंज होते रहते हैं क्योंकि लोगों को वोटिंग का अधिकार है। लोग वोट देते रहेंगे, अपनी मर्जी के लोगों को लाते रहेंगे। मोदी जी अभी भी हैं तो लोगों ने चाहा है, ये पहले थे तो इनकी सरकार जो है आपने देखा कि भाई लोगों की प्रेफरेंस इधर गई तो ये आ गए, तो रूलर्स चेंज होते रहते हैं, ठीक है। सो रूलर्स आर इलेक्टेड, चाहे वो मोदी जी है चाहे वो मनमोहन सिंह थे, ये दोनों को चुनने का काम किसने किया था बच्चों? By the people. Now all the rulers in a democracy are elected by the people. लोग इन्हें वोट देकर चुनते हैं। यही है democracy की गवर्नमेंट की, मतलब democracy की डेफिनेशन कि democracy क्या है। अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, एक सरकार चलाने का तरीका है जहां पर जो रूलर्स होते हैं उन्हें लोग चुनते हैं, बस। अब इसमें सोचने वाली बात क्या है कि democracy की डेफिनेशन आपने पढ़ी, समझ में आ गई, democracy समझ में आ गया पूरा? नहीं, इसके लिए आपको इसके कुछ बेसिक सेंस जानने होंगे। जैसे कि इसमें एक टर्म आई है फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, भाई कैसी सरकार चलाने का तरीका है, क्या सरकार रहती है। दूसरा, हु आर द रूलर्स, कौन होते हैं वो लोग जो इलेक्ट होके रूल करते हैं, कौन वो लोग हैं जो वोट करते हैं, कैसे इलेक्शन होता है। भाई तो देखिए आप समझेंगे फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट चुनकर आती है क्या उसके पास अनलिमिटेड पावर होती है कि भाई वो जो मर्जी करे लोगों की ना सुने, किस तरह की सरकार, ये हमें जान रहे हैं। कौन वो रूलर्स होते हैं भाई जिन्हें आपने वोट दिया वो कौन होते हैं? क्या आप भी रूलर बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं। एक वोट देने वाला रूलर बन सकता है। तो वो रूलर कौन है, क्या उसके लिए कंडीशंस है? स्कूल में जाने से पहले होता है ना कि आप फिफ्थ क्लास में आए तो फोर्थ तक तो पढ़ाई की होनी चाहिए, फोर्थ तक पास होने चाहिए। तो रूलर बनने के लिए क्या कंडीशंस है? पीपल, वो लोग कौन है जो वोट देते हैं? क्या संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में हर इंडियन को या हर देश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है क्या उसमें हर पीपल को वोट देने का अधिकार है या फिर कुछ लोगों को वोट देने से रोका भी जाता है? क्या होती है वो कंडीशन, वो देख लेना। इलेक्शन, क्या कंडीशन होती है इलेक्शन करने के लिए, इलेक्शन कितने साल में हो रहे हैं, ये सब बातें होती हैं। इलेक्शन मतलब आप ये देख लीजिए कि भाई ऐसा तो नहीं है कि मतलब हर कोई इलेक्शन में आके कर रहा है, या इलेक्शन किस प्रक्रिया किस प्रोसेस के थ्रू हो रहे हैं, वो सब आप समझेंगे इस लेक्चर में। तो these are the major features.
एक एक करके शुरू करते हैं। Major decision by elected leaders. तो यहाँ पर आपको एक एक करके आपके ये चारों पाँचों पॉइंट, जो चार पॉइंट थे वो आपको सॉल्व हो जाएँगे। किस तरीके से हैं, कैसे हैं, प्यार प्यार से ध्यान ध्यान से बात सुनेंगे। मेजर लीडर्स की बात करें, इनको आप जानते हैं, परवेज मुशर्रफ इनका नाम है। परवेज मुशर्रफ जो है आप देखेंगे सैनिक अधिकारी हैं, आर्मी ऑफिसर हैं। 1999 में 1999 में ये एक मिलिट्री कूप करते हैं, मतलब कि अपनी आर्मी का बलबूते पर दम पर democracy पर हमला बोल देते हैं। डेमोक्रेटिक पे, democracy पर हमला बोलने का मतलब यह है कि जो चुनी हुई सरकार है उसको उखाड़ फेंकेंगे। इन्होंने 1999 में यह काम किया और अपने आप को चीफ एग्जीक्यूटिव बना दिया। कब? जब democracy को उखाड़ फेंका, इन्होंने democracy को ऐसे बाहर कर दिया, अपनी पावर दिखाई, अपनी सेना की ताकत दिखाई और अपने आप को चीफ एग्जीक्यूटिव डिक्लेयर कर देते हैं, democracy को भगा देते हैं। तो आपको यहाँ पर यह देखना है, पाकिस्तान की कहानी समझेगा। 1999 में परवेज मुशर्रफ democracy पर हमला बोलते हैं और अपने आप को चीफ एग्जीक्यूटिव घोषित कर लेते हैं। अब चीफ एग्जीक्यूटिव थोड़ा अच्छा सा नहीं लग रहा, चीफ एग्जीक्यूटिव क्या लग रहा है, एक पोस्ट, सरकारी ऑफिसर जैसी पोस्ट। तो इन्होंने क्या किया, अपनी पोस्ट का नाम बाद में बदलकर प्रेसिडेंट रख दिया कि मैं आज से प्रेसिडेंट हूँ। और 2002 में, 99 के बाद 2002 में, तीन साल करने के बाद, अपना रूल चलाने के बाद 2002 में यह कराते हैं क्या, रेफरेंडम, यानी लोगों से वोटिंग। अब रेफरेंडम कैसा होता है बच्चों, किसी एक पर्टिकुलर मामले पर आपसे हाँ या ना पूछी जा रही है, बस आपकी और ज्यादा कुछ नहीं पूछा रहा, वोट हाँ या ना, बस ये जवाब देना है। तो ये लोगों से वोट करा लेते हैं, इन शॉर्ट वोटिंग होती है। वोटिंग में कुछ भी नतीजा आया हो, इन्होंने अपने आप को तो भाई सिद्ध घोषित करना था, प्रूव करना था, इन्हें तो रूलर बनना था। तो इस वोटिंग से उनको फाइव ईयर का एक्सटेंशन मिल जाता है कि आप पाँच साल और चलेंगे। 99 से 2002 तक, 2002 से 2007 तक इनको जो है अब परमिशन मिल चुकी है, परमिशन मिल चुकी है लोगों को, मीडिया को, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन को, वहाँ जो पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक पीपल थे, डेमोक्रेटिक एक्टिविस्ट थे, उन सबको यह बात बुरी लगती है, चाहे वो आपकी मीडिया थी, चाहे वो आपकी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन थी, और चाहे वो आपके डेमोक्रेटिक एक्टिविस्ट थे, चाहे वो आपके डेमोक्रेटिक एक्टिविस्ट थे, इन सबको पता चल गया कि भाई परवेज मुशर्रफ ने ठीक तरीके से वोटिंग नहीं कराई है, इस सब में क्या है, मैल प्रैक्टिसेस एंड फ्रॉड, घपलेबाजी की गई है। लोगों से ऐसे कौन वोटिंग कराता है? ये तो एक पूरी प्रक्रिया होती है इलेक्शन की जिसमें टाइम मिलता है, लोग के पास चॉइस होती है। भाई दो लोग होते हैं ना, आप एक ही से पूछ रहे हो हाँ या ना, अरे भाई दो लोग होंगे तो लोगों के पास चॉइस होगी हाँ या ना, एक रहेगा तो क्या चॉइस रहेगी। सो सब कुछ गड़बड़ घोटाले पे वोटिंग कराया गया। इन्होंने बोला हम इसको सही नहीं मानते हैं। ये बात जब परवेज मुशर्रफ को पता चली तो परवेज मुशर्रफ भाई साहब बड़े गुस्सा होते हैं और उन्होंने इन 2002 में, 2002 में एक ऑर्डर पास कर दिया, लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर, मतलब एक तरह का कानून पास कर दिया, जिससे क्या हुआ, अमेंड हो गया। अमेंड मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को ही चेंज कर दिया गया।
क्या चेंज किया गया है कि अब से जो है इन्हीं के पास पावर है किसको, नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबली को डिसमिस करने की। मतलब कि जब जनता के द्वारा आप लोग चुनकर आएँगे, मैं बैठा हूँ ऊपर मुखिया बन के, परवेज मुशर्रफ मान लीजिए ऐसा, मैं अपने आप को नहीं कह रहा हूँ, इस तरफ परवेज मुशर्रफ है, मेरे को नहीं मानना भाई, इधर परवेज मुशर्रफ है, इधर असेंबलीज है। अब परवेज मुशर्रफ के पास ये पावर है कि वो इनको डिसमिस कर सकते हैं। तो आप बताइए जनता के चुने हुए लोगों की क्या वैल्यू, क्या औकात रह गई? कोई औकात नहीं है। इस संविधान से ये और पावरफुल हो गए बंदे। और सुनिए, सिविल कैबिनेट जो थी, अब ये तो यहाँ पर बैठे इमरान खान फिलहाल, जब परवेज मुशर्रफ बैठा करते थे, जो जो इनके मंत्री थे उन सब पर भी निगरानी कौन रख रहा है बच्चों? आर्मी ऑफिसर्स, आर्मी ऑफिसर्स। क्योंकि परवेज मुशर्रफ ओरिजिनली क्या है, एक आर्मी ऑफिसर है, तो उनको सपोर्ट किसकी? आर्मी ऑफिसर की। उनकी नजर में आर्मी ऑफिसर सबसे ज्यादा बढ़िया है। यही लोग जो है कैबिनेट पर भी नजर रख रहे हैं। कैबिनेट पर नजर रखने वाले आर्मी ऑफिसर, और आर्मी ऑफिसर की जो टीम थी उसका नाम था एनएससी, यानी कि national security council. National security council में आर्मी ऑफिसर ही भरे हुए थे, मिलिट्री कमांडर भरे हुए थे। तो आप मुझे बताइए अब तक इस स्टोरी में आपने क्या सीखा? लोग भी आए हैं, इलेक्शन भी हुआ है, पर चल अंत में किसकी रही है? आर्मी ऑफिसर्स की चल रही है। पाकिस्तान में वोटिंग होती है, सब कुछ होता है, सब ठीक तरीके से हो रहा है, रिप्रेजेंटेटिव्स भी आए हैं, मतलब कि असेंबलीज भी बनी है, असेंबलीज भी बनी है, डन है, ठीक है, वोटिंग हुई है, ठीक है, ये भी डन है। बट, बट जो फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर है, बट जो फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर है, यानी एंड जो डिसीजन लेगा, भाई तुम सब अपने मन की चला लो, है ना, बाद में जो लास्ट अप्रूवल देना है वो देंगे कौन? परवेज मुशर्रफ और उनकी army. So the final democracy decision जो है वो किसके हाथ में होना चाहिए कायदे से? तो अगर आप democracy में है तो लोगों के हाथ में होना चाहिए, बट यहाँ किसके हाथ में है? किसके हाथ में बच्चों? आर्मी के हाथ में है। तो क्या आप कह सकते हैं कि इलेक्शन होने से, इलेक्शन में जीतने से, सरकार बनने से क्या democracy डिक्लेयर हो जाएगी? नहीं। अगर उनके पास रियल ऑथोरिटिक पावर नहीं है, रियल अथॉरिटी नहीं है, तो हम कभी नहीं कहेंगे कि ये डेमोक्रेटिक नेशन है, चाहे वह सब कुछ हुआ हो, बट रियल पावर किसके हाथ में होनी चाहिए? लोगों के हाथ में है। किसके? Army officer. तो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक नहीं है। बात करते हैं बच्चों चाइना की, बात करते हैं चाइना की। चाइना की भी सुन लीजिए, यहाँ भी हर पाँच साल में चुनाव होते हैं, यहाँ भी हर फाइव ईयर में क्या होती है? वोटिंग होती है। हर फाइव ईयर में वोटिंग होती है। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर तीन हजार सांसद इनके आते हैं। इनका जो पार्लियामेंट है उसका नाम सुन लीजिए, क्वांगो रेनमिंग दाइबियाओ दाहुई, यानी कि नेशनल पीपल कांग्रेस, जो इनके पूरा सांसद है ये है। यहाँ पर तीन हजार सांसद चुन के आते हैं। खास बात सुनिए, इस तीन हजार सांसद के लिए आपको एक पार्टी की परमिशन की जरूरत होती है।
Chinese communist party, China में एक पार्टी है जिसका नाम है कम्युनिस्ट पार्टी। उस पार्टी में, उस पार्टी के ही लोग चुनकर जाते हैं। इस पार्टी के साथ आठ अदर अलाइड पार्टीज भी है, आठ छोटी छोटी और साथी भी हैं, साथी भी हैं इसके, ठीक है। या तो इस पार्टी से परमिशन लो, चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी से, नेशनल पीपल कांग्रेस जो है वहाँ जाना है तो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी से परमिशन लो, या फिर आप जो है अदर जो उसके पार्टी जुड़ी है उनसे परमिशन लो, वो जिसको कैंडिडेट बनाएँगे वो जीत के जाएगा। अर्थात ये उसी को परमिशन देते थे जो अपने होते थे। तो हमेशा गवर्नमेंट किसकी बनेगी? गवर्नमेंट बनेगी इसकी। किसकी बनेगी गवर्नमेंट बच्चों? हमेशा गवर्नमेंट किसकी बनेगी बच्चों? इनकी बनेगी। समझ में आई कि नहीं आई बात? समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात बताइए। चलिए समझ में आ गई। हमेशा सरकार किसकी बनेगी? इनकी बनेगी। तो यहाँ पर तीन हज़ार जो लोग हैं वो इनके हैं, यानी कि इस पार्लियामेंट के पास अल्टीमेट जब सरकार जीत के आ गई, वो तीन हज़ार कैंडिडेट आ गए, अब उन्हीं के पास ये पावर है, उन्हीं के पास ये पावर है कि वो किसको अपॉइंट कर सकते हैं, प्रेसिडेंट को अपॉइंट कर सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पर जो भी प्रेसिडेंट होगा वो पहले से तय होगा कि कौन बनेगा, क्योंकि वही पार्टी के लोगों में से ही आ रहा है भाई, कोई नया आ नहीं सकता, नए को चांस नहीं है। तो यहाँ पर इलेक्शंस भी हुए हैं, वोट भी पड़े हैं, सरकार भी बनी है, पर चली एक ही पार्टी के। तो यहाँ पर रियल चॉइस नहीं है लोगों को। तो यहाँ पर जितने भी जितने भी ये पार्टी के मेंबर हैं, लोग हैं, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के जो लोग हैं, ये सारे के सारे आप सुन लीजिए, इन्हीं के अप्रूवल चाहिए अगर आपको वोट इलेक्शन लड़ना है। अगर आपको इलेक्शन लड़ना है, if you want to contest elections in China, तो आपको हमेशा ही सीसीपी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का आपको अप्रूवल लेना होगा, यानी कि इसी पार्टी से लोग आ रहे हैं। तो आप बताइए क्या यहाँ पर रियल चॉइस मिली? नहीं मिली। आपका एक और एग्जांपल क्लियर हो गया। और सुनिए, मैक्सिको की बात बता रहे हैं। मैक्सिको में भी हर हर छह साल में चुनाव होते हैं, ठीक है। मैक्सिको जो है हर छह साल में क्या करा रहा है? इलेक्शन करा रहा है। यहाँ भी इलेक्शन हो रहे हैं, चाइना में भी इलेक्शन हुए, सब जगह हुए। 1930 में मैक्सिको आजाद होता है और तब से हर छह साल में वोट पड़ रहे हैं, हर छह साल में सरकार बनती है। तो फिर प्रॉब्लम क्या है सर, सब कुछ तो सही चल रहा है। तो सुनिए, 2000 से जीती केवल एक पार्टी पीआरआई, पीआरआई, पीआरआई जीतती आ रही है। बाकी पार्टी क्यों नहीं जीत रही अगर वोट हो रहे हैं तो? तो इसलिए जीत रही है क्योंकि पीआरआई पार्टी ने कुछ गलत तरीके अपनाए हैं, डर्टी ट्रिक्स का इस्तेमाल किया है। नंबर वन, कई बार ये पोलिंग बूथ ही शिफ्ट कर देते थे। मैक्सिको में आप खड़े हैं, आप वोट देने गए, मान लीजिए मैक्सिको के किसी पर्टिकुलर एरिया में, पार्टी ने तुरंत जो पोलिंग बूथ यहाँ से कहते नहीं नहीं यहाँ धांधली हो रही है, गड़बड़ी हो रही है, जनता आप जानते नहीं, आप उस वाले बूथ पर जाइए, वहाँ बहुत सही है, जनता को बरगला दिया गया, पोलिंग बूथ शिफ्ट कर दिए गए। सेकंड, पीआरआई अपने कैंपेन में बहुत पैसा खर्च करता था। अगर आज मैं किसी इलेक्शन में खड़ा हो जाऊँ और किसी इलेक्शन में बड़ी पार्टी के लोग अगर खड़े हैं तो ऑब्वियसली बात है पैसा उनके पास ज्यादा है, प्रचार वो ज्यादा अच्छे कर पाएँगे, और बिकता वही है जो दिखता है, और दिखता वही है जिसके पास पैसा है।
तो इस पार्टी ने पैसा बहुत खर्च किया। Next is media largely ignore the activities of opposition political parties. Media को इस तरीके से रेगुलेट किया सरकार ने कि भाई आपको अपोजिशन पार्टी की कोई पॉलिसी, कोई डिबेट, कोई बात नहीं दिखानी, सिर्फ हमारा प्रचार करो। मीडिया में कभी ये आए नहीं निकल के कि लोगों ने जब ये बोला कि ये सरकार पीआरआई बहुत खराब है, नहीं, दबा दी, वो बातें कट कर दी। Next is all those who were employed in government office had to attend its party member. चुनाव में अपनी पार्टी की ताकत दिखाने के लिए आपको भीड़ की जरूरत पड़ती है। भीड़ का मतलब है आदमी, और जितने ज्यादा आदमी मतलब आप उतने ज्यादा कैपेबल और उतने ज्यादा पावरफुल है। तो अपनी पार्टी के लोग, अपने सरकारी ऑफिस में काम करने वाले लोग, सरकारी स्कूलों में काम करने वाले लोग, सरकारी यूनिवर्सिटी में काम करने वाले लोग, सबको इकट्ठा करके जनता के सामने एक प्रदर्शन किया जा रहा था। यहां तक कि सरकारी टीचर के जो सरकारी स्कूल के जो टीचर थे उनको पेरेंट्स मीटिंग में पेरेंट्स को यह कहा जाता था कि आपको वोट किसको देना है, जानते हैं पीआरआई को, नहीं देंगे तो बच्चे को बाहर निकाल दिया जाएगा। इस तरीके से डर्टी ट्रिक्स का इस्तेमाल किया जा रहा था। सो यहां पर भी आप देख सकते हैं क्या यहां पर election free and fair election हुए? भाई जब पार्टी चॉइस ही नहीं थी, जब पार्टी चॉइस नहीं थी तो ये हम कैसे कह सकते हैं, क्योंकि सिंगल पार्टी है। कौन सी पार्टी है? सिंगल पार्टी है पीआरआई, और कोई पार्टी नहीं तो खाक चॉइस मिलेगी, तो कोई चॉइस नहीं है। यह भी देखा आपने। अब बात करते हैं दुबई की। दुबई की बात सुनिए। दुबई आप जानते हैं यहां पर हमेशा किंग की चलती है। अब किंग का बेटा किंग, किंग का बेटा फिर किंग, फिर उसका बेटा किंग, यही चला। बात यह कि one person one vote one value, one person one vote one value. 2015 तक तो महिलाओं को कोई अधिकार नहीं था, तो क्या ये पर्सन नहीं है? बिल्कुल है। क्या इनको वोटिंग का अधिकार है? नहीं है। तो इसका मतलब यहां पे पार्शियलिटी चली। अब सुनिएगा ध्यान से, महिलाओं को 2015 तक कोई वोटिंग का अधिकार नहीं है। आप कैसे कहेंगे कि भाई साहब यहां पे one person one vote one value है? एग्जाम्पल सुनिएगा, मैं one person one vote value के आपको एग्जाम्पल समझा रहा हूं। भी बहुत सारे एग्जाम्पल आपको समझने हैं। महिला को वोटिंग का अधिकार नहीं है तो इनकी वैल्यू नहीं है, और हमेशा ही राजा की चल रही है, लोग पूरी तरीके से वोटिंग का अधिकार ही नहीं मिला तो कभी सरकार आम लोगों की बनी नहीं सकती, राजा ही रहे। बात करें हम इस्टोनिया की, इस्टोनिया में आप देखेंगे तो यहां पर माइनॉरिटी जो लोग थे, जो माइनॉरिटी पीपल थे, वो बच्चे रशियन थे, रशिया के लोग थे। अब इस्टोनिया में क्या हुआ, उन्होंने इस तरीके से अपने रूल रेगुलेशन बनाए, वोटिंग अधिकार बनाए कि रशियन माइनॉरिटी को तो कुछ मिला ही नहीं। तो फिर एक ही देश में जब आपके गोरे लोग रह गए यहां पर, तो आपने उनको प्रॉपर राइट क्यों नहीं दिए? क्या वो आपकी नागरिक नहीं थे? थे, इस्टोनियन पीपल थे, बट जो सिटीजन आप देखोगे पीछे से कहां थे, रशियन के थे, तो आपने कभी उनको वोटिंग अधिकार दिया ही नहीं। एक बराबर यहां पर भी वैल्यू नहीं है। बात करें फिजी, जो आइलैंड इंडोनेशिया की तरफ है, सुबा की तरफ, तो वहां पर क्या था, वहां पर वोटिंग अधिकार कुछ ऐसे थे कि भाई जो वहां के पैदाइशी लोग हैं, फिजियन, फिजियन है, तो फिजियन को more value, more rights, more preferable choice than the that of Indian Fijian. क्या होता था, हमारे यहां से जब यहां पर काम करने के लिए लोग गए थे, मजदूर लोग, लोग गए, तो बहुत समय जब दो तीन पीढ़ियां गुजर गई तो लोग वहीं रह गए। अब बोले यहीं काम है, यहीं घर बसाएंगे, सब कुछ ठीक है।
मैं आपको बता दूं यहां पे इंडियन कल्चर भी काफी आपको देखने को मिल जाएगा, कारण इंडियन फिजी वहां जाकर बसे। अब उन्होंने बोला भाई आप तो इंडियन है, तो इनको हमेशा प्रेफरेंस मिली। फिर हम यहां पर कैसे कह सकते हैं कि वन पर्सन, चाहे वो फिजियन हो चाहे इंडियन फिजियन हो, उसकी वन वोट है और उस वोट की वन वैल्यू है। बिल्कुल भी ये प्रूव नहीं हुआ। अब बात करते हैं, मेरी बात सुनिएगा, आपको बात करें जिम्बाब्वे की। जिम्बाब्वे जो आप देख रहे हैं, एक पर्सन का नाम सुन लीजिए और जिम्बाब्वे की कहानी है ये, तो आप पूरी कहानी पढ़ते जा रहे हैं। जिम्बाब्वे की कहानी पढ़ते हो तो आपने one person one vote value के ऊपर एग्जांपल देख लिए, कहां कहां कैसे नहीं है, बिल्कुल अधिकार नहीं है तो हम वहां कह नहीं सकते। नेक्स्ट बात इज, इनका नाम है रॉबर्ट मुगाबे। 1980 में जिम्बाब्वे आजाद होता है, माइनॉरिटी पीपल गोरों के अधिकार से जो, जो आजाद हो गया। आजाद करवाने वाली पार्टी जो थी वो जानू पीएफ, ये पार्टी नेम है। इस पार्टी ने ही पूरी फ्रीडम स्ट्रगल को लड़ाई लड़ी, पार्टी ने आजाद कराया, बहुत बहुत धन्यवाद। रॉबर्ट मुगाबे इसके लीडर थे। ये जो लीडर है, इस गवर्नमेंट चेंज द कॉन्स्टिट्यूशन, इन्होंने गवर्नमेंट, इस गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन को इतनी बार बदला, अपने हिसाब से बदला, इतनी बार बदला, अपने हिसाब से बदला कि भाई जिससे ये रॉबर्ट मुगाबे ताकतवर से और ताकतवर होते जाए और जनता के प्रति इनकी कोई जवाबदेही ना हो। मतलब मैं अपनी मर्जी से करूं। संविधान में इस तरीके से चेंज किया गया कि खुद खुद की पार्टी सबसे ऊपर, हमें जनता से कोई लेना देना नहीं है, जवाबदेही नहीं है। बस वोट होता था, कुछ होता था, लोग ही देते थे। तो यहां पर लोगों के मसीहा थे ये, क्यों थे? आजाद कराया देश को, हीरो है इस देश के लिए। पर इस हीरोपंथी का काम तब खराब होता है जब इनको 2007 में, आई थिंक 2007 में इनको बाहर निकाल के फेंक दिया जाता है। एक लंबा रूल चला इन्होंने, इनको जो है उठा के बाहर कर दिया जाता है। यहां पर आप एक चीज सीखेंगे, आप कितने भी लोकप्रिय हो, आप कितने भी फेमस हो, आपको जनता प्यार करती हो, बट आप जब जनता के नहीं है तो जनता फिर आपको बाद में उखाड़ फेंकेगी। इन्होंने भी कुछ गंदी नीतियां अपनाई अपनी पॉपुलैरिटी को बढ़ाने के लिए। तो सुनिए, कई बार संविधान को चेंज किया गया, प्रेसिडेंट खुद को इतना पावरफुल बनाया कि जनता की उत्तरदायित्व खत्म हो गया, जनता के प्रति हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। विरोधी जो पार्टियां होती थी, अपोजिशन पार्टी थी यहां पर, अच्छी बात है, इलेक्शन भी हो रहे हैं, ये भी अच्छी बात है, बट विरोधी पार्टी जो अपोजिशन पार्टी के जो वर्कर थे उनको हरेस किया जाता था, मारा पीटा जाता था, उनकी मीटिंग को तबाह कर दिया जाता था। जो जनता के प्रोटेस्ट होते थे इस सरकार के खिलाफ, उन सभी को इलीगल घोषित कर दिया गया कि जनता हमारे खिलाफ अगर आवाज उठा रही है तो इलीगल है। मैं आपका मसीहा हूं, आपको मुझे पूछना चाहिए। टीवी, रेडियो, मीडिया सब पर अपना अधिकार बना देगा, अपने प्रचार की बातें, हर जगह अपने एप्रिसिएशन की बातें, जनता की समस्या काट दो क्लिप, रेडियो पर मेरी वाणी चलेगी बस। हरासमेंट ऑफ इंडिविजुअल जर्नलिस्ट, अगर कोई इक्का दुक्का जर्नलिस्ट जनता की भलाई के लिए लिख भी देते थे तो उनको मारा पीटा धमकाया जाता था कि तुम्हारा करियर खत्म कर देंगे, तुम्हें पढ़ने नहीं देंगे, लिखने नहीं देंगे, तुम्हारे बच्चों को भगा देंगे। एंड कई बार जब कोर्ट ने जनता का साथ दिया, कोर्ट में जब अपील एक लोगों ने की कि सर जज रॉबर्ट मुगाबे अच्छा नहीं कर रहा है, तो जज ने फैसला दिया, Robert Mugabe you are wrong this time. Robert Mugabe क्या बोलता है, गो टू हेल, तुम्हारी जजमेंट का कोई फायदा नहीं, आई एम प्रेसिडेंट, मैं कुछ भी कर सकता हूं।
Ignored court judgments, ये सब रॉबर्ट मुगाबे ने किया। So democratic rules within limits set by the constitutional law and citizens right, ये आपको पता चलता है कि यहां पर ये प्रूव नहीं हुआ, ये होना चाहिए था। ये अगला फीचर भी आप समझ रहे हैं, तीन फीचर हो गए आपके कि रॉबर्ट मुगाबे की जो पार्टी है जानू पीएफ, उसने अनलिमिटेड कांड किए हैं, उसने कोई लिमिट में काम ही नहीं किया। अरे सरकार के जीतने का मतलब, लोकप्रिय नेता के होने का मतलब, फेम पाने का मतलब ये थोड़ी है कि आप अपनी मर्जी से जो मर्जी कर जाओगे। जनता के प्रति उत्तरदायी होना पड़ता है। democracy में आप सुन लीजिए, अकाउंटेबल होना बहुत जरूरी है लोगों के लिए। अकाउंटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जनता चुन के भेज रही है तो जनता उम्मीद भी यही करती है कि हमारे लिए सरकार सोचेगी। तो अब बात सुन लीजिए, आपने democracy की डेफिनेशन पढ़ी, उसमें कौन क्या होता है ये पढ़ा, हमने ये भी देखा कौन देश कैसे ट्रीट कर रहा है, और हमने ये भी जाना कि ये देशों में भी डेमोक्रेटिक चीजें नहीं समझ में आ रही हैं। कुछ कुछ फीचर्स फॉलो कर रहे हैं, जैसे इलेक्शन हुए हैं, लोगों ने वोट किया है, टाइम टू टाइम इलेक्शंस भी हो रहे हैं, पार्टियां जीत भी रही हैं। फिर हमने ये भी देखा कि एक कहीं तो एक पार्टी जीत रही है, कहीं एक पार्टी बहुत ज्यादा लिमिट से बाहर काम कर रही है, कोई डर्टी ट्रिक्स यूज कर रहा है, दैट मींस ये डेमोक्रेटिक नेशन नहीं है। तो democracy क्यों जरूरी है, तो सुनिए, democracy पहली बात तो हमें यहां पर यह समझ में आ गया कि अदर फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट से, अदर फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट से तो बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि जैसे कि आपने देखा अकाउंटेबिलिटी नहीं थी, अकाउंटेबिलिटी नहीं थी, free and fair view of election, free and fair elections नहीं थे, और हम क्या देखते हैं कि वहां पर लोगों को चॉइस नहीं मिल रही थी। चाइना में जैसे कि एक ही पार्टी जीत रही उसी से परमिशन लेंगे, सब नहीं मिला। इसलिए democracy बहुत जरूरी है ना। दो बातें हैं, democracy क्यों जरूरी है, क्या democracy में भी बुराइयां हैं? democracy पसंद है पर हर पसंद में कुछ चांद में भी दाग है ना, तो आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट democracy पढ़ेंगे। सबसे पहले democracy के खिलाफ क्या बातें हो सकती है, थोड़ा डेप्थ में समझिए, क्योंकि आप जो बोल रहे हैं, जो डेफिनेशन हमेशा याद रखिए, democracy क्या है, अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। क्या है? अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जहां पर जो रूलर्स हैं इलेक्टेड बाय द पीपल। क्या democracy में अब तक हमने जो पढ़ा इतना अच्छा लगने लग गया कि democracy हमें और बाकी other forms <coughs> sorry other forms of government इतने बुरे हैं? क्या democracy में कोई बुराई नहीं है? क्या democracy में कोई बुराई नहीं है? तो सुनिए, democracy की बुराइयां कर लेते हैं, क्योंकि हर अच्छी चीज तक पहुंचने से पहले उसकी बुराइयां तान लो ताकि वो चीज बाद में बहुत अच्छी लगे। क्योंकि democracy अच्छी तो है नो डाउट, पर कितनी अच्छी है यह भी हम आज पढ़ेंगे। democracy में एक बुराई यह है, लीडर्स कीप चेंजिंग। बिल्कुल होता है, अरे क्यों नहीं होगा, लोगों के पास वोटिंग अधिकार है, लोग जिसे चाहे उसे चुने। पहले ये थे आज ये है, Leaders keep changing always. So democracy में ये कहते हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बनी रहती है। तो आप क्या चाहते हैं साहब कि डेमोक्रेटिक कंट्री में लोग वोट दे और एक ही बंदा जीतता रहे, ऐसा भी नहीं हो सकता है। आप अच्छे से पता है कि वर्ल्ड की लार्जेस्ट democracy है। आज हमारे मोदी जी जो आपको दिख रहे हैं प्रधानमंत्री तौर पर, ये हम जनता ही तो लेके आए हैं, ऑब्वियसली बात है। पहले ये नहीं थे, आज ये है, कल फिर भाई साहब देखते हैं, फिर मतलब आगे इनकी सरकार रहेगी नहीं रहेगी, लोग डिसाइड करेंगे नहीं तो जनता। तो मोदी जी तो खुद कह रहे हैं कि भाई हम democracy में विश्वास रखते हैं और जो जनता चाहेगी वो होगी। मनमोहन सिंह भी यही कहते थे, democracy में जो चाहेंगे वो होगा, तो वही सब होता है। तो यहां पर अगर हम कह रहे हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बनी रहती है, नेता चेंज होते हैं, होते हैं साहब, होते हैं, मान लिया ये बीमारी है, पर हम एक नेता के साथ भी तो हमेशा कभी नहीं रह सकते ना। फिर तो अब मोदी जी फिर हमें क्या बोलेंगे, फिर तो हम चाइना जैसे हो गए, एक ही नेता चल रहा है, वो नहीं कहते। क्यों? क्योंकि हम democracy में विश्वास रखते हैं, हमारे यहां पर लोग वोट देते हैं, नेता चेंज होते हैं, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बनी रहती है, ऐसा लोग कहते हैं। ठीक है। दूसरी बात, democracy is all about money and power play. Democracy में टिकट उसको मिलती है जिसका दौलत है, और जीतता वही है जिसके पास पावर है। डर्टी ट्रिक्स यहां अपनाई जाती है, कह रहे हैं। यहां पर कोई मॉरलिटी नहीं है, कोई नैतिकता नहीं है, कोई गरीब की नहीं सोच रहा है, कोई समाज की नहीं सोच रहा है, सब लोगों को टिकट चाहिए, सब लोग पावरफुल बनना चाहते हैं। यह democracy में होता है। Democracy ऑल अबाउट मनी, ठीक है, ये भी एक बीमारी है। Next is lots of discussion and debates. सरकार बैठ के बहुत बहस करती है, तो क्या हो गया भाई, करती है तो करती है। वो बोला डिले इन डिसीजन होता है, होता है, तो ये कमी तो है। अगर आपको कल कोई लॉ फैसला बनाना हो, कोई लॉ बनाना हो, कल कोई फैसला लेना हो, आप एकदम से नहीं ले सकते, इमरजेंसी में नहीं ले सकते। उस पर लोगों से जब लोगों की इच्छा जाहिर हो जाती है, उस पर डिबेट की जाती है पार्लियामेंट में, फिर अपोजिशन पार्टी से बहस होती है, फिर लोकसभा में पास, फिर राज्यसभा में पास, टाइम लगता है साहब, टाइम लगता है, डिले इन डिसीजन होता है, प्रॉब्लम है, पर क्या करें, जो नेता है, चुने हुए नेता, उन्हें पता ही नहीं है कि जनता को क्या चाहिए। हाल फिलहाल में आपने देखा होगा वो रेसलिंग वाला मामला, जनता कुछ चाह रही है, नेता ऊपर जीत के चले गए। अब जनता की इच्छाएं बदलती हैं, जनता की बातचीत बदलती है, जनता के अंदर कई भावनाएं आती हैं, कई बातचीत, कई समस्याएं उत्पन्न होती हैं उस टेन्योर में जब तक एक सरकार रहती है। तो क्या नेता उस बात पर सोच रहे हैं हर वक्त? नहीं सोच रहे होते तो कई बार गलत फैसले भी होते हैं। सरकार वो सोचती है जो पार्लियामेंट में बैठ के पूरे ओवरऑल इंडिया के फायदे का हो, बट उसमें अगर कहीं किसी particular community, particular society, particular कोई सेक्टर, पर्टिकुलर कोई लोग, पर्टिकुलर कोई इलाका, पर्टिकुलर कोई राज्य, किसी की भी प्रॉब्लम आई तो वहां वो फैसले उनके लिए बुरे हो जाते हैं, बैड डिसीजंस भी होते हैं। यहां पर democracy लीड्स टू करप्शन, बिल्कुल आज तो आप देख ही सकते हैं कि भाई मोदी जी ने बोला था करप्शन हटाएंगे, तो ये बात क्यों आई? क्योंकि अब लोगों को समझ में आने लगी है, नेताओं को भी समझ लगी है कि करप्शन बहुत हो गया, घपला। अभी हाल फिलहाल में देखा होगा आपने एक मंत्री के घर में 300 करोड़ के आसपास कैश मिला है, तो ये कैश कहां से आया? करप्शन, democracy में करप्शन होती है, घूसखोरी चलती है, ये भी एक अगेंस्ट है। And ordinary people don't know what is good and what is bad for them. हम आम लोग हैं यार, हमारा काम सिर्फ वोट के टाइम पर होता है, बस जनता का यूज वोट के टाइम पे होता है। पूरे साल हमें खुद नहीं पता कि हमारे लिए क्या हुआ, और जब हम वोट देने जाते हैं हमें तब भी नहीं पता होता कि हम किसी अच्छे व्यक्ति को दे रहे हैं, बुरे को दे रहे हैं। हमें तो सिर्फ यह पता है हमारे इलाके का आदमी है, वोट तो हमें किसी ना किसी को देना है, हम दे देते हैं। तो ये प्रॉब्लम आती है democracy में। नाउ अब बात करते हैं मीठी मीठी अच्छी अच्छी बातें, कुछ अच्छी बातें। आर्ग्यूमेंट्स फॉर democracy, democracy क्यों बढ़िया है तो सुनिएगा। चाइना और भारत का कंपैरिजन सुनिएगा एक बार जरा। चाइना में 1958, 1961 तीन साल ऐसा खतरनाक फेमाइन रहा, भूखमरी रही कि विश्व का सबसे बुरा फेमाइन बन के निकला। ये त्रासदी, ये प्रॉब्लम सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी जिसमें लगभग तीन करोड़ लोग तक उससे भी ज्यादा मारे गए। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि यहां पर जो गवर्नमेंट की पॉलिसी थी वो ऐसी थी, एक सरकार है अपनी मर्जी चला रही है, कोई अपोज करने वाला नहीं है, मीडिया अपोज नहीं कर रही है, लोग अपोज नहीं कर रहे हैं, तो सरकार ने जो चलाया ट्रायल एरर हुआ, लोग मर गए। तो इसमें इंडिया का क्या रोल है? इंडिया की सिचुएशन भी आप देखेंगे, ईयर देखिए 1958-61, आजादी से ज्यादा दूर नहीं पहुंचे अभी हम। भारत भी कोई ज्यादा सुपीरियर कैटेगरी कंडीशन में नहीं था, पर भारत ऐसी कंडीशन में भी नहीं था, भारत ऐसी कंडीशन में नहीं था। क्यों? क्योंकि आप देखेंगे इंडिया के साथ अगर इसका कंपैरिजन देखें, पहली बात तो है नहीं साहब, और करे तो यहां पर एक बात तो समझ लीजिए कि यहां पर मल्टी पार्टी है, यहां पर मल्टी पार्टी है। एक सरकार कुछ बोलते हैं ना, दस अपोजिशन में खड़े हो जाते हैं, अगला डर के मारे भाई साहब कर रहा हूं ठीक है। यहां कुछ नहीं था ऐसा। तो यहां पर लोगों का यह मानना था कि अगर चाइना में भी मल्टी पार्टी होता, चाइना में मल्टी पार्टी होता, एक अपोजिशन पार्टी होती, फ्रीडम होती प्रेस को, जवाब रेडियो टीवी पे मांगा जाता है सरकार से, तो शायद ऐसी हालत नहीं होती। पर एक्चुअल में यह सब था ही नहीं, इसलिए चाइना में यह फैमान आया। भारत ऐसी सिचुएशन में था, पर भारत में जिंदगी में कभी फैमाइन नहीं आ सकता और ना आएगा ना उस समय आया था। चाहे बेशक चाइना हमारे पड़ोस में है, क्यों नहीं था? हमारे पास मल्टी पार्टी था, हमारे पास अपोजिशन पार्टी थी, हमारे पास आजादी थी प्रेस की, ये सब था। तो चाइना में हमने ये सब देखा। सो क्या कहते हैं, many people may not have died in the famine. अगर चाइना में मल्टी पार्टी होती कि भाई यहां एक पार्टी, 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 तो चाइना में ऐसी सिचुएशन नहीं बनती। चाइना में था क्या? Single Chinese communist party CCP, तो ले लो सीसीपी। ऐसा होता है। democracy अच्छी है कि नहीं? जवाब दो। खाओ विद्यापीठ के साथ democracy मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ऐसी आजादी कहां मिलेगी? सो सुन लीजिए, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट क्यों बेटर है? क्योंकि ये मोर अकाउंटेबल है। लोग पूछते हैं नेताजी आपने क्या किया हमारे लिए?
सरकार से पूछा जाता है क्या किया, विरोधी अपोजिशन कहते हैं ना क्या किया आपने पांच साल में, पूछते हैं। Improve the quality of decision making. आज कोई फैसला गलत हो गया, कल सरकार उस फैसले को सुधार लेगी और बेहतर डिसीजन आएंगे। पिछली सरकार ने जो कुछ किया, अगर मान लीजिए पिछली सरकार ने दस लेन का हाईवे बनाया, अगली सरकार ने बारह चौदह लेन का हाईवे बना दो, जहां दौड़ा देंगे इसमें, इस तरीके से हुआ। It provide a method to deal with difference and conflicts. एक पार्टी कहती है हमें ये चीज चाहिए थी साहब, आपसे उम्मीद थी, लोग ये कह रहे हैं हमें ये चाहिए था, बहस हो रही है, सरकार कह रही है ठीक है देख लेंगे। ये democracy पॉसिबल है, सुनवाई democracy में ही पॉसिबल है, क्योंकि हम अकाउंटेबल है, तो यहां पर कॉन्फ्लिक्ट, बहस बहस सबको निपटाया जा सकता है। वरना क्या है, चाइना की तरह होते तो भाई मैं अपनी चला रहा हूं, खत्म बात, तुम कर लो जो मर्जी, कर ही नहीं सकते, क्या कर लोगे। Democracy enhance the dignity of citizen. जब घर के यानी भारत के लोगों से फैसले पूछे जाते हैं, किसी फैसलों पर किसी कानून पर राय ली जाती है, तो इससे नागरिक भी ना अपने आप को सरकार से अटैच्ड पाता है, कहता है कि मेरी सरकार मुझे पूछ रही है, इज्जत सम्मान मिल रहा है। नॉन डेमोक्रेटिक होता तो फैसला हो चुका है बुड्ढे सुन, फैसला हो चुका है। घर के बुड्ढों कैसे कहते हैं, फैसला हो चुका है, हो गया बस, अब सुन लियो, जो होना हुआ देखा जाएगा। घर का बुजुर्ग कह रहा है मेरे से तो पूछा नहीं गया, अरे क्या पूछे तुझसे भाई, नॉन डेमोक्रेटिक है, पर डेमोक्रेटिक में पूछा जाता है। Next is other form of government है। क्यों? अगर यहां पर सरकार से जैसे किसान कानून बिल पे गड़बड़ हुई, वापस लिया गया, कोई कानून बना लोगों को पसंद नहीं आया, लोग परेशान है, तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ये कहेगी कि हम तो हैं ही इनसे, अरे इन्होंने ही वोट दिया है हमें, हम इनके ये हमारे, तो चलिए प्यारे अपनी गलती सुधारें, ये कर दिया गया, मजा एकदम। डेमोक्रेटिक अच्छा है, समझ गए ना, डेमोक्रेटिक अच्छा है। और बड़े लेवल से बात करें, क्या जो हमने पढ़ा कि democracy is a form of government, democracy is a form of government जहां पर rulers elected by the people, बस इतनी सी बात और democracy समझ में आ गई है ना। तो यहां पर ऐसा नहीं है, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। इंटेलिजेंट बच्चा है, पर कितना इंटेलिजेंट है, कितना इंटेलिजेंट है, कम इंटेलिजेंट है, ज्यादा इंटेलिजेंट है, ये बात तो हम पूछना ही भूल गए, और ये बात समझना भी जरूरी है। भाई आपने बोल दिया democracy, क्या democracy अच्छी है, कितनी अच्छी है, ये भी तो जानो। और घुसते हैं चलिए मीनिंग में समझने में। सो रिप्रेजेंटेटिव democracy आती है कि नहीं आती है democracy में, सुन लीजिए। रिप्रेजेंटेटिव democracy क्यों होती है भाई? यहां पर लोगों ने चुनकर लोगों को भेजा है, रूलर्स को बनाया है, रिप्रेजेंट होता है, ठीक है। अब majority is allowed to take decision on behalf of all the people, और वो चुने हुए लोग ही फैसला लेते हैं। तो यहां पर आप मीनिंग समझिएगा, rule of people by the people का मतलब क्या है, यहां पर लोग अपने जो लोगों को चुनकर भेज रहे हैं वो लोग अब फैसला लेंगे, ठीक है। जो डेमोक्रेटिक डिसीजन होता है उसमें बहस, डिबेट, कंसल्टेशन सब कुछ होता है। किन के साथ? जिन लोगों से उस पर इफेक्ट पड़ता है, जो लोग उसके साथ रहेंगे।
भाई हमारे लिए कोई कानून आया है, किसके लिए आया है? हमारे लिए आया है। इसके साथ कौन सर्वाइव करेगा? हम करेंगे। तो ये democracy में होता है। democracy में जो डिसीजन होता है उस सब में उन सब लोगों की सलाह ली जाती है। क्यों? इंपैक्ट इनके ऊपर है, रहना इनके साथ है। So we use the word democracy, we use the word democracy not to describe any existing government but to set up an ideal standard that all democracies must aim to become. हम democracy वर्ड का इस्तेमाल ये कह रहे हैं, आप बोल रहे हो आप डेमोक्रेटिक नेशन हो, ठीक है, आप किन किन बातों का पालन करते हैं? क्या आपके यहाँ रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है? है। क्या आप जनता के लिए अकाउंटेबल है? है। क्या आप पांच साल में चुनाव कराते हैं? है। क्या आपके यहाँ पर लोगों को फ्री एंड फेयर चॉइस मिलती है? क्या सब लोग अपनी मर्जी से खड़े हो सकते हैं? क्या लोग अपनी मर्जी से वोट दे सकते हैं? हैं। तो भाई साहब फिर आप डेमोक्रेटिक हैं, क्योंकि मात्र इस डेफिनेशन कहने से कि rule by the people for the people, कि मतलब democracy is a form of government in which rulers are elected by the people, इससे डेमोक्रेटिक नहीं होता भाई। आप क्या इसके प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं? क्या कोई भी प्रिंसिपल ब्रेक तो नहीं कर रहे हैं? तो ही आप ठीक हैं। सो, इसका मतलब यह है, आप एक बात तो समझ लीजिए, no country is a perfect democracy. क्योंकि अगर आप इंडिया में आएंगे, अगर आपने बोला इंडिया एक परफेक्ट democracy, मैं बोल रहा हूं India is a democratic country, that is okay, but क्या आप ये कह सकते हैं India is a perfect democracy? तो आप एक लाइन सुन लीजिए, no country is a perfect democracy. क्यों? अगर परफेक्ट democracy इंडिया है तो यहां पे पॉवर्टी क्यों नहीं खत्म हुई? क्योंकि जनता के लिए अगर अकाउंटेबल है तो जनता के बीच में गरीबी क्यों है? जनता के अंदर भूखमरी क्यों है बताइए? अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है बताइए? जनता क्यों सुसाइड करती है गरीबी के कारण? किसान परेशान क्यों हुआ बताइए? इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि डेमोक्रेटिक नेशन इंडिया तो है बट परफेक्ट नहीं है। मतलब अगर आप ये गर्दन पे अगर साध के कहते हैं कि तुम्हारे यहां कोई गरीब भूखा नहीं सोएगा, तो भाई कैसे सरकार इतनी बड़ी आबादी, इतना बड़ा देश, किस किस पर नजर रखेंगे? समय लगता है ना, वक्त लगता है। democracy बन गई है, डेमोक्रेटिक बन गया है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट democracy को मेंटेन कर रहे हैं, ये भी एक अच्छी बात है सरकार के लिए, पर बेहतर से बेहतर और हो जाए इसके लिए वक्त लगेगा, इसके लिए वक्त लगेगा। So at present no country is a perfect democracy and each democracy has to realise the ideals of a democratic decision making. और हर कंट्री को ये रियलाइज करना होगा बेहतर बनने के लिए कि क्या आप democracy के हर फीचर का पालन कर रहे हैं, क्या आप उन प्रिंसिपल्स को फॉलो कर रहे हैं जो मैंने आपको बताया। तो सुनिए ध्यान से, एक बार में तो अचीव नहीं कर सकते, सब कुछ भी हो गया तो कुछ ना कुछ कमी रहेगी, उस कमी को पूरा करने के लिए टाइम चाहिए और इसके लिए क्या चाहिए आपको? कांस्टेंट एफर्ट करने पड़ेंगे ताकि democracy को और स्ट्रांग बनाया जा सके। क्योंकि अगर आज गरीब है, दुखी है, तो अकाउंटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में लोग फिर परेशान है, तो उनको भी खुश करना होगा, इंप्लॉयमेंट देनी पड़ेगी, डिसीजन सारे सही होंगे, जनता से पूछ के हो रहे होंगे। तो no country is a perfect democracy at present, but they are still trying to get and strengthen their democracy और देयर डिसीजन मेकिंग पावर्स, उनको स्ट्रॉन्ग करते जा रहे हैं। क्वेश्चन पे आते हैं, एक एक क्वेश्चन आपको, मतलब मैं ये कहूंगा कि बहुत सारे क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, बट मैं एक दो आपके लिए इंपॉर्टेंट बता रहा हूं जिनको आप प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। Question, election in China do not present people's verdict, नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्वान, क्वांगो रेनमिन आयो दाइबाओ दाहुई की चलती है, जहां पर तीन हजार लोग भी इन्हीं से आते हैं और इन्हीं से परमिशन लेते हैं कि कौन इलेक्शन लड़ेगा कौन नहीं लड़ेगा। तो कैसे यहां पर पीपल का वर्डिक्ट हो रहा है, है ना, नहीं हो रहा है, इसका मतलब हमेशा ही चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनी रहेगी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Democracy most popular form of government है आज के टाइम पे, बिल्कुल सही बात है, बट इसमें फिर भी कुछ कमियां हैं, ठीक है। इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई कीजिए, पांच शॉर्टकमिंग्स बताइए, मतलब कि आपको अगेंस्ट democracy बताना है। क्या बताना है बच्चों? अगेंस्ट democracy बताना, बता देंगे तो सुनिए। इंस्टेबिलिटी, इंस्टेबिलिटी क्या है? इंस्टेबिलिटी क्यों? क्योंकि यहां पे लीडर्स क्या होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। लो मॉरलिटी क्यों? लोग यहां पर किसके लिए काम कर रहे हैं? पावर के लिए काम कर रहे हैं। डिले इन डिसीजन मेकिंग क्यों? क्योंकि यहां पे डिबेट्स होती हैं, डिस्कशंस होते हैं, तो उसमें फैसला लेने पर टाइम लगता है। Next is illiterate and political unconscious voters, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है what is good and bad for them, है ना। लोग वोट करने जाते हैं, ले देते हैं। पढ़े लिखे लोग ज्यादातर आप देखेंगे कि वोटिंग का रेशियो हमारे यहाँ हंड्रेड परसेंट नहीं है, ज्यादा पढ़े लिखे लोग तो जाते ही नहीं, वो वैसे ही दुखी हो गए, और जो बेचारे गरीब हो जाते हैं उन्हें पता नहीं कि किसको वोट करना है। बैड डिसीजंस भी आते हैं, नेता को नहीं पता है कि जनता का इंटरेस्ट किस बात में है। अब करप्शन भी होती है, घूसखोरी, टिकट, पैसा महंगा, सब ये सब है। सो ठीक है, ये शॉर्टकमिंग्स है। Why is democracy considered to be the best option among all other political system available in the world? मतलब कि यहां पर आपको सीधी सी बात है, democracy वर्सेस नॉन democracy की बात है, और यहां पे पूछा है फीचर बताने हैं। फीचर कुछ नहीं है, वही democracy के फीचर बता दीजिए, दूसरी चीज से अपने आप बेहतर हो जाएंगे। इसके मेरिट्स बताओगे वो उसके डीमेरिट्स बनते हैं। वो अकाउंटेबल गवर्नमेंट, यहाँ पे सबसे ज्यादा पहली समझ लीजिए सरकार लोगों के लिए जिम्मेदार है, <coughs> लोगों ने चुनकर भेजा है। डिसीजन बहुत कंसल्टेशन डिबेट्स के साथ होते हैं, ऑब्वियसली टाइम लगता है बट अच्छे डिसीजन आते हैं, लोगों के इंटरेस्ट के डिसीजन आते हैं। डील्स विद डिफरेंसेस, अगर यहाँ पे कोई डिफरेंस है दो सरकारों के बीच में, दो पार्टी के बीच में या कोई भी, उस पर बातचीत की जाती है। पॉलिटिकल इक्वालिटी, यहाँ पर सभी लोग एक बराबर है। democracy में रिच हो पुअर हो, सारे डिसीजन सब कुछ अधिकार सबके एक बराबर होते हैं। रूम फॉर करेक्शन, अगर कोई लॉ कानून गलती से खराब बन गया या गलत बन गया जो लोगों को पसंद नहीं आ रहा, तो उसे बदला भी जा सकता है। समझ में आ गई बात? फाइव आर्ग्यूमेंट बताने हैं, अगेंस्ट अगेंस्ट सेम वही चीज आ गई। अकाउंटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, नॉन डेमोक्रेटिक नहीं होती है। गुड क्वालिटी डिसीजन होता है, वहां पे नहीं होता है। अपनी गलती, कॉन्फ्लिक्ट्स, बहस, उसको ठीक कर सकते हैं। लोगों से पूछा जाता है, लोगों की डिग्निटी बनी रहती है, वो वहां नहीं पॉसिबल है। अपनी गलती कोई होगी, कोई लॉ पास हो गया, उस पर ठीक कर सकते हैं। यहां सुनिए, लीडर्स लीड टू अनस्टेबिलिटी, है ना, क्या कर सकते हैं, ये तो हो गया फेवर। भाई नुकसान सुन लीजिए, इंस्टेबिलिटी बनी रहती है क्योंकि लीडर्स क्या होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं, ठीक है। मॉरलिटी नहीं है भाई साहब, पैसा धो, वही डिले डिसीजन मेकिंग, करप्शन, गलती, वो सब ऑर्डिनरी पीपल को नहीं पता क्या सही क्या गलत, सेम चीजें हैं, उसका अच्छा और इसके लिए बुरा बन जाता है। सो कहानी खत्म, कहानी खत्म मेरे बच्चों। हमने जो कुछ पढ़ा बहुत सिंपल सा पढ़ा हमने, आज की क्लास में कुछ ज्यादा टफ नहीं था, आप भी जानते हैं, बहुत आसान सी चीजें हम करके आए हैं, है ना। हमने democracy से शुरुआत की थी, democracy से शुरुआत की थी, क्या था, अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, एक सरकार चलाने का तरीका है जहां पर रूलर्स, जहां पर रूलर्स हैं इलेक्टेड बाय द पीपल, लोग अपने नेताओं को चुनते हैं। बात ये थी, हमने सिंपल ये पूछा था किस तरह की सरकार, क्या उस सरकार के पास अनलिमिटेड पावर आ जाती है जब वो सरकार बन जाती है, कौन लोग होते हैं, क्या कंडीशन चाहिए, क्या कोई पेपर देना पड़ता है रूलर बनने के लिए, क्या कोई भी रूलर बन सकता है, ये हमने जाना। वो लोग कौन होते हैं जो वोट देते हैं, क्या कोई भी जेल में बंद आदमी, जेल से बाहर आदमी, क्या कोई भी नागरिक वोट दे सकता है। इलेक्शन का प्रोसेस क्या है, क्या कंडीशन बन जाती है इलेक्शन के लिए, इलेक्शन कैसे होता है, वो सब हमने देखा था। उसके बाद आपने देखा कि भाई democracy के आपने फीचर्स देख लिए कि भाई यहां पर जो है अभी पढ़ कर आए हैं कि भाई, अ, जो है आपने देखा होगा कि मतलब अकाउंटेबल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, करेक्ट कर सकते हैं अपने डिसीजंस को, डिबेट एंड डिस्कशन के साथ होते हैं, डिग्निटी ऑफ सिटीजन्स बना रहता है, अगर कोई, अ, कॉन्फ्लिक्ट्स आए तो उसको भी रिमूव कर सकते हैं, वो सब आपने पढ़ा। उसके बाद आपने चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी पढ़ा जो कि नॉन डेमोक्रेटिक था, पाकिस्तान आपने पढ़ा जो कि नॉन डेमोक्रेटिक था, जिम्बाब्वे आपने पढ़ा जो कि नॉन डेमोक्रेटिक था, मैक्सिको के पास भी आर्मी रूलर्स की चलती है, वो भी नॉन डेमोक्रेटिक है, सऊदी अरेबिया नॉन डेमोक्रेटिक है, जहां पर वन पर्सन वन वोट की वैल्यू की बात आई वहां पर आपका फिजी भी इसी तरीके से रहा। इसके अलावा आपका इस्टोनिया, वहां पर भी वोटिंग अधिकार नहीं था। यहाँ पे रशियन पीपल को वोटिंग नहीं था, यहाँ पर फिजी इंडियन को नहीं था, यहाँ पर वुमेन को नहीं था, ये वोटिंग अधिकार नहीं थे इनके पास। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? ये सब वोटिंग अधिकार नहीं थे। तो आप देख ही चुके हैं चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी में इस पार्टी से परमिशन लेनी पड़ती है, कौन इलेक्शन में खड़ा होगा कौन नहीं होगा, इसी पार्टी का नेता हमेशा प्रेसिडेंट बनता है। पाकिस्तान में परवेज मुशर्रफ ने जनमत लोगों से वोटिंग कराकर डायरेक्ट ही अपने आप को नेता बना लिया, चीफ एग्जीक्यूटिव अच्छा नहीं लगा तो प्रेसिडेंट घोषित कर दिया। वहीं बात करें जिम्बाब्वे में रॉबर्ट मुगाबे ने बेशक आज़ादी दिलाई हो इस जानू पीएफ पार्टी ने, बट इस पार्टी ने बहुत गंदी राजनीति करी जिसके कारण जो है कोई और पार्टी में कभी आ ही नहीं पाया। वहीं बात करें मैक्सिको, मैक्सिको में भी आर्मी रूलर्स की चली, तो मतलब ये सारा हमने जो है पढ़ा है।
सो अपना लेक्चर आज समाप्त होता है, फिनिश होता है। उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आया होगा, और कोई भी डाउट रहे तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर। बहुत प्यारा, बहुत छोटा लेक्चर था, बहुत प्यार से समझाया है, मेहनत बहुत इस पर की है पिक्चर के थ्रू करने की, क्योंकि थ्योरी ज़्यादा यूज नहीं कर रहे, बट जितनी भी की है उसमें आपको कोशिश की गई कि आप बेहतर से बेहतर समझ पाएँ। यही प्रयास है, यही अटेम्प्ट है इस स्प्रिंट सेशन का कि भाई आपको आपकी चीज़ें जितने भी डाउट्स हैं वो ज़्यादा ज़्यादा सॉल्व कराए जाएँ। चैप्टर पहले अच्छे से समझिए, फिर क्वेश्चंस बनाना सीखिए। क्वेश्चन डायरेक्ट आता है, कई बार घूम कर आता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चैप्टर को अगर आप साथ लेके चलेंगे तो आप बहुत जल्दी किसी भी क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। और चैप्टर ना याद ना होना, डायरेक्ट क्वेश्चन पे आना इज वेरी डेंजरस, क्योंकि कहाँ तक क्वेश्चन याद करोगे और कितने याद करोगे। चैप्टर तो एक ही है, क्वेश्चन की कोई गिनती नहीं है, लैंग्वेज उसमें कुछ भी बदल के आ सकती है। तो फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी ये रहनी चाहिए, आप मैक्स टू मैक्स चैप्टर को अच्छे से अच्छा करके जाएं, देन आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। उम्मीद है कि आप लोगों को ये कहा, ये मतलब ये कहानी और ये बात हमेशा याद रहेगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, मुस्कुराते रहिए और अपने सीजन को एंजॉय करते रहिए। मिलते हैं अगली बार, चलिए बाय।